Welcome my YouTube channel. मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, please like and subscribe, please like and subscribe. दोस्तों, पेपर को शुरू करने से पहले एक बात और मैं आपको बता दूं कि आप जब भी एग्ज़ाम में बैठे तो आप बिल्कुल फ्रेश माइंड से बैठें, किसी प्रकार का तनाव नहीं लें और पेपर को, पेपर में क्वेश्चन को पूरा पढ़ें और पूरा पढ़ने के बाद ही क्वेश्चन का आंसर दें। जल्दबाजी में क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, तो ये मेरी सलाह है, रिक्वेस्ट है। तो आप पेपर जब भी देने जाए तो अपने आप को रिलैक्स रखें और सावधानी से क्वेश्चन का आंसर दे, पूरा पढ़े, अधूरा नहीं पढ़ें। चलिए हम पेपर को शुरू करते हैं। फूटा देवल, फूटा देवल मेला कहाँ आयोजित होता है? इसका मैं कलर थोड़ा सही कर लेता हूँ, अब ठीक है। तो फूटा देवल मेला कहाँ आयोजित होता है? उदयपुर, सिरोही, राजसमंद, डूंगरपुर। करेक्ट आंसर हो जाएगा राजसमंद। कजली तीज का त्योहार कहाँ मनाया जाता है? बाड़मेर, बूंदी, जयपुर, जोधपुर। करेक्ट आंसर हो जाएगा बूंदी। सांझी के रूप में किस देवी की पूजा की जाती है? पार्वती, दुर्गा, सरस्वती, लक्ष्मी। करेक्ट आंसर हो जाएगा पार्वती। मांदल आभूषण महिलाओं द्वारा शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? मांदल आभूषण पैर, हाथ, वक्ष, कमर। करेक्ट आंसर हो जाएगा वक्ष, यानी वक्ष पर मांदल आभूषण पहना जाता है, वक्ष में पहना जाता है मांदल आभूषण। मान चरित्र रासों के रचयिता कौन है? नैणसी, कवि नरोत्तम, कवि बांकीदास, दयाल दास। करेक्ट आंसर हो जाएगा मानचरित्र रासों के रचयिता कवि नरोत्तम।
कवि नरोत्तम। अग्नि नृत्य का उद्गम किस स्थान से हुआ? कतरियासर कतरियासर, आहोर, बोरुदा, रुणेचा। करेक्ट आंसर हो जाएगा कतरियासर बीकानेर। अग्नि नृत्य कतरियासर बीकानेर से होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का राज्यपाल राजस्थान का राज्यपाल निम्नलिखित में से किस विश्वविद्यालय का कुलाधिपति नहीं है? तो राज्यपाल हमेशा राजस्थान के राज्य विश्वविद्यालयों में ही होता है। राज्य के अलावा जो भी सरकारी संस्थान है राज्य की उन्हीं में होता है, उसके अलावा संस्थानों में नहीं होता। तो करेक्ट आंसर देखते हैं, राजस्थान तकनीकी विश्वविद्यालय कोटा, जगत गुरु रामानंदाचार्य राजस्थान संस्कृत विश्वविद्यालय जयपुर, राजस्थान केंद्रीय विश्वविद्यालय अजमेर, हरिदेव जोशी पत्रकारिता और जनसंचार विश्वविद्यालय जयपुर। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राजस्थान केंद्रीय विश्वविद्यालय अजमेर। तो जो केंद्र सरकार के हैं उन पर राजस्थान का राज्यपाल नहीं होता। राजस्थान की जो संस्थाएँ होती है, जो राजस्थान की सरकार चलाती है, उनके ही विश्वविद्यालयों के कुलाधिपति होते हैं राज्यपाल। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किसकी सलाह पर राज्यपाल राजस्थान विधानसभा की निर्योग्यता संबंधी मामलों का निर्णय कर सकता है? विधानसभा अध्यक्ष, मुख्यमंत्री, निर्वाचन आयोग, राष्ट्रपति। निर्वाचन आयोग। निर्वाचन आयोग। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? युग्म सुमेलित नहीं है। सी के मैथ्यू, वसुंधरा राजे, राजीव महर्षि, अशोक गहलोत, मीठालाल मेहता, भैरव सिंह शेखावत, के पी यू मेनन, मोहनलाल सुखाड़िया। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राजीव महर्षि, अशोक गहलोत। ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा, यही गलत है।
अगला क्वेश्चन, कौन सा कथन राजस्थान लोक सेवा आयोग के संबंध में गलत है? इसकी स्थापना दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को हुई थी। प्रारंभ में इसमें अध्यक्ष सहित चार सदस्य थे। उन्नीस सौ इक्यावन में राज्य प्रमुख द्वारा आयोग के कार्यों को नियमित करने के उद्देश्य से विनियम पारित किए गए। मुख्य न्यायाधीश एस के घोष को इसका अध्यक्ष बनाया गया। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रारंभ में इसके अध्यक्ष सहित चार सदस्य थे, ये तो गलत है। इसमें थे वन प्लस थ्री थे शुरू शुरू में RPSC की, और अब देखे जाए तो कितने हैं, वन प्लस सेवन यानी कि आठ है, और पहले चार थे, सॉरी पहले ये यहाँ पे ये दो बराबर तीन थे शुरू में और अब वर्तमान में आठ है। तो चलिए अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसको सूची को मिलाना है और करेक्ट आंसर का चयन करना है। एक तो ये छोटा पड़ रहा है। मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम कब बनाया गया था? उन्नीस सौ तिरानवे में। राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया? राज्य मानवाधिकार का गठन का आयोजन हुआ था 2000 में हुआ था। राज्य मानवाधिकार का गठन। मानव संरक्षण संशोधन अधिनियम संशोधन अधिनियम हुआ था 2006 में। और राज्य राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के बारे में अधिसूचना जारी की गई थी उन्नीस सौ निन्यानवे में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि दो एक तीन चार, दो एक तीन चार किसमें है? दो एक तीन चार, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन।
तीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। राजस्थान पंचायती राज संशोधन अधिनियम 2021 के गजट के गजट के नोटिफिकेशन के उपरांत ग्राम सेवकों को जाना जाता है। ग्राम विकास अधिकारी के रूप में जाना जाता है, कृषि पर्यवेक्षक के रूप में, ग्राम सचिव के रूप में, ग्राम अधिकारी के रूप में। करेक्ट आंसर हो जाएगा ग्राम विकास अधिकारी के रूप में। पंद्रहवीं राजस्थान विधानसभा के दौरान कितने स्थानों पर विधानसभा उपचुनाव हुए थे? छः, सात, तीन, आठ। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आठ जगहों पर। 2017 के उपराष्ट्रपति चुनाव में राजस्थान विधानसभा के एक सदस्य का मत मूल्य क्या था? 116, 129, 132, 176। करेक्ट आंसर हो जाएगा 129। यानी राजस्थान विधानसभा के के एक सदस्य का मत मूल्य क्या था? 129। राजस्थान विधानसभा के किसी सदस्य के त्यागपत्र के संबंध में निम्नांकित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कोई सदस्य जो सदन में अपनी सदस्यता से त्यागपत्र देना चाहता है, अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा अध्यक्ष को सूचित करेगा। यदि कोई सदस्य अध्यक्ष के समक्ष व्यक्तिगत उपस्थित होकर त्यागपत्र सौंपता है और सूचित करता है कि त्यागपत्र स्वैच्छिक और असली है और अध्यक्ष के पास उसके विपरीत कोई सूचना अथवा ज्ञान नहीं है, अध्यक्ष तुरंत त्यागपत्र स्वीकार कर सकता है। यदि अध्यक्ष को त्यागपत्र पोस्ट अथवा किसी अन्य के माध्यम से प्राप्त होता है, अध्यक्ष स्वयं की संतुष्टि के लिए कि त्यागपत्र स्वैच्छिक और असली है, जांच करवा सकता है जैसा वह उचित समझे। कोई सदस्य अपना त्यागपत्र अध्यक्ष को सौंपने के तीस दिन के भीतर अपना त्यागपत्र वापस ले सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार, यानी कि इसमें तीस दिन का कोई प्रावधान नहीं है, वो कभी भी अपना त्यागपत्र कितने भी दिन में ले सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
राजस्थान विधानसभा की लोक लेखा समिति के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? एक वर्ष, दो वर्ष, पाँच वर्ष, चार वर्ष। करेक्ट आंसर हो जाएगा एक वर्ष। निम्न में से किन्होंने राजस्थान विधानसभा में हाल में डिजिटल म्यूजियम म्यूजियम का उद्घाटन किया था? मुख्य न्यायाधीश एन वी रमना, मुख्य न्यायाधीश यू यू ललित, मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़, मुख्य न्यायाधीश पंकज मित्तल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मुख्य न्यायाधीश एन वी रमना। इसने डिजिटल म्यूजियम की उद्घाटन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। राजस्थान सिविल सेवा अपीलीय प्राधिकरण का जयपुर पीठ के क्षेत्राधिकार में आने वाले संभागों के सही समूह को पहचानिए। भरतपुर, बीकानेर, जोधपुर, जयपुर। अजमेर, जोधपुर, बीकानेर, जयपुर, उदयपुर, अजमेर, जयपुर, कोटा। जयपुर, अजमेर, भरतपुर, कोटा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जयपुर, अजमेर, भरतपुर, कोटा। ऑप्शन चार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जयपुर, अजमेर, भरतपुर, कोटा, ये जयपुर पीठ के क्षेत्राधिकार में आते हैं संभाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के कौन सा दिन विद्यालय में बच्चों के लिए नो बैग डे घोषित किया गया है? तो ये तो सब जानते हैं, शुक्रवार, शनिवार, सोमवार, मंगलवार। करेक्ट आंसर हो जाएगा शनिवार। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत की अध्यक्षता के दौरान दिसंबर 2022 में जी ट्वेंटी की प्रथम शेरपा बैठक कहाँ आयोजित की गई? जोधपुर, जयपुर, उदयपुर, कोटा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उदयपुर। उदयपुर करेक्ट आंसर होगा उदयपुर। राजस्थानी नाटक आलेखू अम्बा के लेखक है मीठेश निर्मोही, वेदव्यास, दुलारा दूलाराम सहारण, कमल रंगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कमल रंगा। और कमल रंगा कहाँ से है? बीकानेर से, ऑप्शन चार। आमागढ़ लेपर्ड रिजर्व निम्न में से किस शहर में स्थित है? Amagarh leopard reserve Dausa, Alwar, Jaipur, Rajsamand. Correct answer हो जाएगा राजसमंद में है आमागढ़ लेपर्ड रिजर्व।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मरुस्थलीकरण। मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए खादी और ग्रामोद्योग आयोग द्वारा किस कार्यक्रम की शुरुआत की गई? Project green, project tree, project bold, project rain. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रोजेक्ट बोल्ड की शुरुआत की गई थी खादी और ग्रामोद्योग आयोग द्वारा। राजस्थान के निम्नांकित में से किस जिले में साक्षरता दर सबसे कम है? सबसे कम साक्षरता दर है जालौर जिले की। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की पहली जनजाति हॉकी अकादमी कहाँ स्थापित की गई है? उदयपुर, बीकानेर, जोधपुर, हनुमानगढ़। करेक्ट आंसर हो जाएगा उदयपुर में। दिसंबर 2022 में वीरबाला कालीबाई पुरस्कार दिया गया है। वीरबाला कालीबाई पुरस्कार किरण मीणा, राज कलासुआ, भंवरी देवी, दुर्गा देवी। सॉरी दोस्तों, इसको सही कर लेना, बाईसवां क्वेश्चन है। आमागढ़ लेपर्ड रिजर्व में से निम्न में से किस शहर में स्थित है? तो ये जयपुर में स्थित है। करेक्ट आंसर हो जाएगा जयपुर। जयपुर में है, राजस्थान में नहीं है, वो राजसमंद में नहीं है, जयपुर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम कहाँ पे थे? वीरबाला कालीबाई पुरस्कार ये दिया गया था राज कलासुआ को दिया गया। करेक्ट आंसर हो जाएगा राज कलासुआ। पृथ्वी के महाद्वीपीय भाग में सबसे गहराई वाला बिंदु अब स्थित है। तो सबसे गहराई वाला बिंदु हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा एशिया में, एशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और भूमंडलीय पवनें प्रमुखतया निर्भर करती है वायुदाब पेटियों का उद्भव, पृथ्वी का घूर्णन, वायुमंडलीय आर्द्रता, महाद्वीप और महासागरों का वितरण। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी वायुदाबीय पेटियों पर निर्भर करता है।
पृथ्वी के घूर्णन पर डिपेंड करता है, वायुमंडलीय आर्द्रता पर डिपेंड नहीं करता, महाद्वीप और महासागरों के वितरण पर निर्भर करता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा A C A B D, A B D option four right answer. Next question की ओर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वर्ष 2022 में जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? Perth Australia, Tel Aviv Israel, Sharm el Sheikh मिस्र, तेहरान ईरान। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शर्म एल शेख मिस्र, ऑप्शन तीन करेक्ट आंसर होगा। सन 2020 के अनुसार निम्नलिखित महाद्वीपों को उनकी जनसंख्या के आकार के अनुसार अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अफ्रीका, यूरोप, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका। लोग घटते हुए क्रम में व्यवस्थित करना है जनसंख्या के आकार के आधार पर। तो इसमें सबसे पहले आ जाएगा एशिया की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, एशिया, अफ्रीका, यूरोप, फिर उत्तरी अमेरिका और फिर दक्षिण अमेरिका। तो यहाँ देख लेंगे एशिया, अफ्रीका, तो अफ्रीका पहले है, अफ्रीका एक पे, फिर यूरोप दो पे, फिर उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, यानी कि A B C D, A B C D option चार करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट 2022 के अनुसार 2019 में विश्व स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय प्रवासियों की अनुमानित संख्या थी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चौबीस पॉइंट दो मिलियन, चौबीस पॉइंट दो मिलियन।
तो ये वाला इसका ऑप्शन होगा सही, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रायद्वीपीय भारत के पठारों का पश्चिम से पूरब सही क्रम है। प्रायद्वीपीय पठारों का पश्चिम से पूरब की ओर सही क्रम है। तो सबसे पहले हो जाएगा यहाँ देखो दक्कन का पठार, सबसे पहले दक्कन का पठार, फिर दंडकारण्य, फिर छोटा नागपुर और सबसे लास्ट में मेसा का पठार। दक्कन का पठार, दंडकारण्य, छोटा नागपुर, मे, मेघालय का पठार है, मेघालय। ऑप्शन चार करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा मानसून तंत्र के बारे में सही नहीं है? पूर्वी जेट स्ट्रीम भारतीय मानसून तंत्र को बहुत प्रभावित करती है। अल नीनो की धारा जो कि मानसून तंत्र को प्रभावित करती है, प्रशांत महासागर के दक्षिण पूर्व में मई जून में प्रकट होती है। तो यही इसका, तो यही गलत है यहाँ पे, तो यही इसका आंसर होगा ऑप्शन दो। पी कैटेश्वर ने मानसून हवाओं के तंत्र एवं ऊपरी वायु संचरण में संबंध स्थापित किया है, सही है। मानसून तंत्र को समझने वाला वायु राशि सिद्धांत आईटीसीजेड के विस्थापन पर आधारित है। कौन सी नदी सह्याद्री के पश्चिम की ओर बहने वाली नदी नहीं है? मंडोवी, शरावती, भरतपूजा, इंद्रावती। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इंद्रावती, ऑप्शन चार। भारत में कटिबंधीय शुष्क सदाबहार वन पाए जाते हैं। केरल तट के सहारे, तमिलनाडु तट के सहारे, गुजरात तट के सहारे, उड़ीसा तट के सहारे। करेक्ट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु तट के सहारे, ऑप्शन दो करेक्ट। गैर जीवाश्म ईंधन वर्ग में भारत में कौन से गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत की सर्वाधिक स्थापित उत्पादन क्षमता पाई जाती है? पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा, जल विद्युत ऊर्जा। करेक्ट आंसर हो जाएगा जल विद्युत ऊर्जा।
निम्नलिखित में से ऑपरेशन ग्रीन योजना के संदर्भ में सही है। योजना नवंबर 2018 में शुरू की गई थी। योजना बाद में टीओपी यानी टमाटर, प्याज, आलू से टोटल तक विस्तारित हो गई। इकतालीस जल्दी खराब होने वाली वस्तुओं के लिए वर्तमान में बावन उत्पादन क्लस्टरों में से इकतालीस जल्दी खराब होने वाली वस्तुओं को कवर किया जाता है। तो इसके तीनों ही ऑप्शन सही हो जाएंगे, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन चार होगा। अगला क्वेश्चन, भारत में बिजनेस एक्सपेक्टेशन इंडेक्स बीईआई कौन सा संगठन प्रकाशित करता है? वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, भारतीय रिजर्व बैंक, फिक्की, नीति आयोग। करेक्ट आंसर हो जाएगा भारतीय रिजर्व बैंक। हाल ही के वर्षों में भारत में निम्न में से कौन सा क्षेत्र विदेशी प्रत्यक्ष विनियोग के अंतः प्रवाह का सर्वाधिक प्राप्त करता रहा है? कृषि क्षेत्र, औद्योगिक क्षेत्र, सेवा क्षेत्र, सूचना तकनीकी क्षेत्र। करेक्ट आंसर हो जाएगा सूचना तकनीकी क्षेत्र। आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार भारत का सबसे अनुकूल व्यापार संतुलन था यूएसए, यूएई एवं इराक, यूएसए, बांग्लादेश एवं नेपाल, चीन, यूएई एवं इटली, यूएसए, यूएई एवं चीन। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा USA, Bangladesh, Nepal. Correct answer दो होगा। ये व्यापार संतुलन का था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा देश 2021-22 यानी अप्रैल नवंबर की अवधि के दौरान भारत के आयातों में शीर्ष पर सूचीबद्ध था? आयातों में शीर्ष पर सूचीबद्ध था, तो ये हो जाएगा चीन। करेक्ट आंसर हो जाएगा चीन। चीन। 1919 के अधिनियम ने भारत में पहली बार किस व्यवस्था की शुरुआत की? प्रत्यक्ष निर्वाचन, वयस्क मताधिकार, संघीय न्यायालय, प्रांतीय स्वायत्तता।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वयस्क मत अधिकार की। ऑप्शन दो करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत शासन अधिनियम 1935 के अनुसार प्रांत प्रस्तावित संघीय विधायिका के उच्च सदन का नाम था। Federal chamber of provinces, council of state, council of state, chamber of princes. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा council of state. Council of state option तीन करेक्ट होगा। कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा का गठन कब हुआ? 26 दिसंबर 1946 को हुआ था। 26 दिसंबर दिसंबर 1946 को हुआ था। तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा चौवालीसवें का। संविधान सभा की संविधान सभा की महत्वपूर्ण समितियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? संघ की शक्तियों की समिति में नौ सदस्य होते हैं। सरदार पटेल संघ संविधान समिति के अध्यक्ष थे। Doctor K M Munshi steering समिति के अध्यक्ष थे। जवाहरलाल नेहरू संघ की शक्तियों की समिति के अध्यक्ष थे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो। ऑप्शन दो ही इसका गलत आंसर होगा। संविधान की उद्देशिका की कौन सी विशेषता निर्वाचित राष्ट्रपति द्वारा प्रकट होती है? संप्रभुता, सेकुलर, गणतंत्र, समाजवादी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा रिपब्लिक यानी गणतंत्र। गणतंत्र। इसमें कूट है, कूटों को मिलाना है। उम्मीदवारों के पूर्व आचरण के संबंध में जाने जाने वाला यानी उम्मीदवारों के पूर्व आचरण के संबंध में जानने का मतदाता का अधिकार यह है अनुच्छेद ट्वेंटी वन ए में है। एकांतता का अधिकार अनुच्छेद अनुच्छेद एकांतता का अधिकार है।
एकांतता का अधिकार है अनुच्छेद 21 में, सॉरी इसमें थोड़ा ये है, उम्मीदवारों के पूर्व आचरण के संबंध में जानने का मतदाता का अधिकार है, यह अनुच्छेद उन्नीस ए में है। ये हो जाएगा अनुच्छेद उन्नीस ए, उन्नीस ए में है। और एकांतता का अधिकार यह है अनुच्छेद 21 में। शिक्षा का अधिकार है अनुच्छेद 21 ए में है। और मानव दुर्व्यवहार का प्रतिषेध यह अनुच्छेद 23 में है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस, इक्कीस, इक्कीस से तेईस, यानी कि पहले में हो जाएगा। देखो यहाँ भी करने का जो सही तरीका है अभी ये नहीं है, ये मैंने बताया, लेकिन सही होगा। उम्मीदवार उन्नीस ए कौन से में है, तो यहाँ पे लिखेंगे चार, ठीक है ना। फिर इक्कीस अनुच्छेद कौन से में है, तीन, तो तीन हम यहाँ लिखेंगे। फिर शिक्षा का अधिकार है अनुच्छेद इक्कीस ए, तो यहाँ पर दो लिखेंगे और यहाँ पर लिखेंगे एक, तो चार तीन दो एक, चार तीन दो एक कहाँ पे है, वही हमारा सही होगा। तो चार तीन दो एक, ऑप्शन दो करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस तरह से क्वेश्चनों को सही करते हैं तब जाके सही होते हैं, जल्दबाजी में गलत हो जाते हैं। इस तरह से क्रम का विशेष ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नांकित में से स्वतंत्रता के मूल अधिकार में शब्द से शामिल नहीं है। संघ बनाने की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, अंतःकरण की स्वतंत्रता और शांतिपूर्वक सम्मेलन की स्वतंत्रता। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अंतःकरण की स्वतंत्रता, ये नहीं है मूल अधिकारों में, बाकी सब है।
निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान के भाग चार के में सम्मिलित नहीं है? हमारी सामाजिक संस्कृति हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा की रक्षा करना भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है। हिंसा से दूर रहना भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है। प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करना भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है। हमारी राष्ट्रीय भाषा हिंदी का आदर करना भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है। तो यही गलत है, क्योंकि जो राष्ट्रीय भाषा हिंदी है इसको भारत के कई राज्यों में नहीं बोला जाता, वो जानते ही नहीं हैं। तो इसका करेक्ट आंसर चार होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किन किन राज्यों की राज्य नीति के निदेशक सिद्धांत सिद्धांतों को भारत के संविधान में अलग अलग संविधान संशोधन द्वारा सम्मिलित किया है? समान न्याय तथा निःशुल्क विधिक सहायता, सहकारी समितियों का उन्नयन, काम का अधिकार। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ए और बी, यानी कि ए और बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन। काम का अधिकार ये संविधान संशोधन में शामिल नहीं है, तो पहला और दूसरा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इक्यावन, भारत के राष्ट्रपति की पदावधि पद अवधि के संबंध में निम्नांकित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? राष्ट्रपति अपने पद धारण की तारीख से पाँच वर्ष की अवधि तक पद धारण करेगा, बिल्कुल सही। राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश को संबोधित अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा अपना त्याग पत्र दे सकेगा, यही गलत है। अगला देखते हैं कि संविधान का अतिक्रमण करने पर राष्ट्रपति को अनुच्छेद इकसठ में उपबंधित रीति से चलाए गए महाभियोग द्वारा पद से हटाया जा सकेगा। राष्ट्रपति अपने पद की अवधि समाप्त हो जाने पर भी तब तक पद धारण करता रहेगा जब तक उसका उत्तराधिकारी अपना पद ग्रहण नहीं कर लेता। तो इसका करेक्ट आंसर तो यही था ऑप्शन दो, यानी कि जो राष्ट्रपति है अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को देता है। निम्नलिखित में से संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के बीच संचार चैनल बनाता है? तो इसका अनुच्छेद चौहत्तर, अनुच्छेद पिचहत्तर, अनुच्छेद सतहत्तर, अनुच्छेद अठहत्तर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद अठहत्तर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
सूची को सूची से मिलान करना है। तो यहाँ पे कांग्रेस संश्लिष्ट पार्टी के अध्यक्ष नरेंद्र देव, नरेंद्र आचार्य नरेंद्र देव, ऑप्शन तीन। तो कांग्रेस पार्टी के आचार्य नरेंद्र देव। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के अध्यक्ष है ए के गोपाल, ए के गोपालन। भारतीय जनसंघ के अध्यक्ष है दीनदयाल उपाध्याय। स्वतंत्र पार्टी के अध्यक्ष है सी राजगोपालचारी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन दो एक चार। तीन दो एक चार किसमें है? तीन दो एक चार करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार, ऑप्शन चार। उन्नीस सौ पचपन में ऐतिहासिक Afro Asian sammelan कहाँ आयोजित हुआ था? New Delhi Bharat, Belgrade Yugo Yugoslavia, Bandung Indonesia, Colombo Sri Lanka. Correct answer हो जाएगा बांडुंग इंडोनेशिया। यानी कि जो अफ्रीकन अफ्रो एशिया सम्मेलन हुआ था 1955 में बांडुंग इंडोनेशिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इसमें विजयलक्ष्मी पंडित संयुक्त राष्ट्र महासभा की प्रथम महिला अध्यक्ष, चिन्मय रजनीनाथ मेहर खान संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद की अध्यक्ष, नागेंद्र सिंह अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अध्यक्ष, हंसा मेहता संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की प्रथम महिला अध्यक्ष। तो इसका जो रॉन्ग आंसर है, मतलब गलत आंसर है, वो आंसर रहेगा ऑप्शन वन, इसका आंसर आ जाएगा, बाकी सब सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। निम्नांकित में से कौन सा राष्ट्र राजस्थान राज्य 2021 में शंघाई सहयोग संगठन से नए सदस्य के रूप में जुड़ा? ईरान, सऊदी अरब, इजिप्ट, मिस्र, कतर। करेक्ट आंसर हो जाएगा ईरान।
अब शिक्षा मनोविज्ञान के हैं। शिक्षा मनोविज्ञान नए और हमेशा नए अनुसंधानों से संबंधित है। शिक्षा मनोविज्ञान अनुसंधान परिणामों के एकत्रीकरण से बालक की प्रकृति के विषय में बेहतर सूझ यानी अंतर्दृष्टि प्राप्त करते हैं और अन्वेषण की संशोधन संशोधित विधियों का विकास करते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान की यह प्रकृति है। धनात्मक विज्ञान, नियामक विज्ञान, विकासशील विज्ञान, सामाजिक विज्ञान। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विकासशील विज्ञान। विकासशील विज्ञान। संप्रदाय निर्माण शिक्षा मनोविज्ञान क्षेत्र के, के किस घटक से संबंधित है? अधिगमकर्ता से, सीखने की प्रक्रिया से, अध्यापक से, सीखने के वातावरण से। करेक्ट आंसर हो जाएगा सीखने की प्रक्रिया से, ऑप्शन दो। नैतिक विकास के प्रश्नों में सही और गलत संबंधी निर्णय में सम्मिलित चिंतन प्रक्रिया कहलाती है। नैतिक यथार्थवाद, नैतिक तार्किकतावाद, नैतिक संकट, नैतिक दुविधा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नैतिक दुविधा। ब्रिज की संवेग विकास की स्कीम व्यवस्था के अनुसार बालकों में ईर्ष्या सर्वप्रथम निम्नलिखित में से कौन सी आयु में प्रकट होती है? पाँच, तीन, अठारह, बारह। करेक्ट आंसर हो जाएगा अठारह वर्ष की आयु में। एक बालक बालिका वस्तु के गर्म होने और नहीं होने के अनुसार अपने मौजूदा व्यवहार की स्कीमा में संशोधन कर लेते हैं। पियाजे के अनुसार यह उदाहरण संज्ञानात्मक विकास की निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया से संबंधित है? अनुकूलन, स्वांगीकरण, साम्यावस्था, असाम्यावस्था। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुकूलन यानी कि एकोमोडेशन। ऑप्शन एक करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी गैने द्वारा प्रदत्त अधिगम सोपानिकी की उच्चतम अवस्था है? सिद्धांत अधिगम, समस्या समाधान अधिगम, बहुविभेदन अधिगम, उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा समस्या समाधान अधिगम।
ऑप्शन दो। बांडुरा के अवलोकन अधिगम सिद्धांत के अनुसार बाह्य प्रेरक और प्रतिनियुक्ति प्रेरक निम्नांकित में से कौन सी प्रक्रिया से संबंधित है? अवधारणात्मक, अवधारण, उत्पादन, अभिप्रेरणात्मक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अवधारण, यानी कि धारण करना, अपने आप में उसको उतारना। ऑप्शन दो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन अधिगम के धनात्मक स्थानांतरण में मदद नहीं करता? विषय वस्तु को दैनिक जीवन से जोड़ना करता है, स्वयं हेतु रटन अधिगम, सिखाई गई सामग्री की अनुप्रयोग पर बल देना, विषय वस्तु की अर्थपूर्णता। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो, यही इसका गलत आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तित्व मापन की एक तकनीक में कर्ता यानी व्यक्ति को अनेक चित्र देकर के दृश्य पर आधारित पात्रों के विचारों एवं भावनाओं पर एक कहानी बनाने को कहा जाता है। तो यह तकनीक समाज में थी, प्रक्षेपी सूची क्रम मापनी, तो ये प्रत्यक्ष विधि हो जाएगी। ऑप्शन दो करेक्ट आंसर होगा। एक तो कलर और सही से चेक नहीं चल रहा, तो ऑप्शन दो करेक्ट आंसर होगा। अब एक व्यक्ति चिकित्सा चिकित्सक बनना चाहता है लेकिन अपर्याप्त क्षमता से अवरुद्ध है, इसलिए उसने प्रयोगशाला तकनी तकनीशियन बनना चुना। इसके द्वारा अपनाई गई समायोजन प्रक्रिया है प्रतिस्थापन, आत्मीकरण, दमन, प्रतिगमन। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका प्रतिस्थापन, यानी कि अपने लक्ष्य को बदल लिया, प्रतिस्थापित कर लिया। एक बालक के व्यवहार में विचलन और असामान्य प्रतिक्रियाएं उनके अपने अभिप्रेरकों और अंतर्नोद को संतुष्ट करने की असमर्थता के परिणाम स्वरूप होती है। कुसमायोजन का यह कारक है मनोवैज्ञानिक, शारीरिक कार्य की, समाजशास्त्रीय, दर्शन शास्त्रीय। करेक्ट आंसर हो जाएगा मनोवैज्ञानिक। व्यक्ति का संवेग और व्यवहार का प्रभावी तरीकों से नियम नियमन और सामाजिक परिस्थितियों में सफल आबंधन को उच्चतम बनाता है, उसकी विशेषता है सामान्य बुद्धि की, संवेगात्मक बुद्धि की, तरल बुद्धि की, तार्किक बुद्धि की। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा संवेगात्मक बुद्धि की।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा स्टर्नबर्ग के त्रितंत्रीय बुद्धि सिद्धांत के संगठनात्मक उपसिद्धांत का एक घटक नहीं है? मेटा घटक, निष्पादन घटक, ज्ञानार्जन घटक और सृजनात्मक घटक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सृजनात्मक घटक। तो सृजनात्मक घटक संगठनात्मक उपसिद्धांत का घटक नहीं है, बाकी सब है। निम्न में से कौन सा टोरेंस के सृजनात्मक चिंतन शाब्दिक परीक्षण का एक उप परीक्षण नहीं है? पूछना और अनुमान लगाना, नवीन संबंध, अप्रचलित उपयोग, असाधारण प्रश्न। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नवीन संबंध। ऑप्शन दो करेक्ट आंसर होगा। अभिप्रेरणा क्या है? कौन सा सर्वोत्तम उदाहरण है? रीता ऊर्जित है, उच्च लक्ष्य निर्धारित करती है, यथेष्ट प्रयासों को बनाए रखती है और कक्षा में ए ग्रेड बना लेती है। मानसी आने वाले विद्यालय के वर्ष के विषय में भावुक है और अच्छा करना चाहती है। कविता जो करना चाहती है उसमें अपना ध्यान निर्देशित करने में अच्छी है। निशा मेहनती है, अपने शिक्षक कार्य के विषय में धनात्मक भावनाएं अनुभव करती है। तो इसका जो करेक्ट आंसर सर्वोत्तम उदाहरण की बात करें तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन एक, ऑप्शन एक सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चुनौतीपूर्ण और कठिन निष्पादन में प्रवीणता की संतुष्टि प्राप्ति की प्रत्याशा कहलाती है। बुद्धि, अधिगम, उपलब्धि, अभिप्रेरणा, समायोजन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपलब्धि, अभिप्रेरणा। ऑप्शन तीन करेक्ट आंसर होगा। एक शिक्षक विषय वस्तु संदर्भन एक शिक्षक विषय वस्तु संवर्धन कार्यक्रम की योजना बना रहा है। वह किस प्रकार के अधिगमकर्ताओं के लिए ऐसा कर रहा है? मंदगति अधिगमकर्ताओं के लिए, पिछड़े अधिगमकर्ताओं के लिए, प्रतिभाशाली अधिगमकर्ताओं के लिए, बाल अपचारी के लिए। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रतिभाशाली बालकों के लिए।
किस उपचारात्मक प्रविधि के अंतर्गत मनोचिकित्सा एवं परामर्श द्वारा अपराधी बालक में सूझ एवं समझ उत्पन्न करके अपराधी व्यवहारों को कम करने का प्रयत्न किया जाता है? व्यवहारात्मक, मनोगतिक, पुनर्वास, न्यायिक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मनोगतिक। मनोगतिक आंसर करेक्ट होगा। स्व यानी कि आत्म के स्वतंत्र दृष्टिकोण की सर्वोत्तम परिभाषा का चयन कीजिए। स्वयं को स्वयं के आंतरिक विचारों, भावनाओं और क्रियाओं के रूप में परिभाषित करना, स्वयं को अपने संबंधों को दूसरे व्यक्तियों के साथ के रूप में परिभाषित करना, वह जो नृत्य और समूह खेलों जैसी गतिविधियों का आनंद लेता है और वह जो कविता पद को पढ़ने और लिखने जैसी गतिविधियों का आनंद लेता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन एक। निम्नलिखित में से कौन सी अभिवृत्तियों की विशेषता नहीं है? अभिवृत्तियों में व्यक्ति वस्तु संबंध पाया जाता है। अभिवृत्तियाँ जन्मजात होती है। अभिवृत्तियों में अभिप्रेरणात्मक प्रभावोत्पादक विशेषता पाई जाती है। अभिवृत्तियाँ अर्जित होती है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो होगा। अभिवृत्तियाँ जन्मजात होती है तो ये गलत है, अभिवृत्तियाँ अर्जित ही होती है। राजस्थान के विंध्यन कगार किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? कोटा झालावाड़ क्षेत्र, धौलपुर करौली क्षेत्र, अलवर भरतपुर क्षेत्र, अलवर सवाई माधोपुर क्षेत्र। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा धौलपुर करौली क्षेत्र, ऑप्शन दो करेक्ट आंसर होगा। कोपेन के अनुसार राजस्थान में निम्नलिखित में से कौन सा जलवायु प्रकार नहीं पाया जाता है? A W, A S S W, B W K W, C W G. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी डब्ल्यू के डब्ल्यू, यही नहीं पाया जाता। नदी जो कि वन की आस के रूप में जानी जाती है, Ban ki aas, चंबल, बाणगंगा, आहू, बनास। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बनास। देखिए ऑप्शन चार सही होगा, बनास। निम्नलिखित में से कौन सा जिलों का समूह राजस्थान में सर्वाधिक कुल वन क्षेत्र घेरता है? उदयपुर, चित्तौड़गढ़, बारा करौली, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, झालावाड़ एवं टोंक, बूंदी, बांसवाड़ा, डूंगरपुर एवं झालावाड़, अलवर, सिरोही, जोधपुर, जयपुर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उदयपुर, चित्तौड़गढ़, बारा करौली, ऑप्शन एक।
ऑप्शन एक। दोस्तों आपको पढ़ने में मज़ा आ रहा है तो कमेंट करके बताना। निम्नलिखित में से कौन सा एक राजस्थान का अलसी उत्पादक प्रदेश है? माही बेसिन, हाड़ौती बेसिन, शेखावाटी प्रदेश, घग्गर का मैदान। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अलसी का उत्पादन होता है हाड़ौती प्रदेश में अलसी का उत्पादन होता है, हाड़ौती प्रदेश में। कौन सा कथन सही नहीं है? रथ प्रदेश में गोवंश प्रमुख प्रधान प्रमुख पशुधन है। मध्य राजस्थान मालवी पशुधन प्रदेश में सम्मिलित है। सिरोही, जालौर और पाली जिले कांकरेज पशुधन प्रदेश के भाग के भाग हैं। नागौर पशुधन प्रदेश बैलों के लिए प्रसिद्ध है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो, ऑप्शन दो। राजस्थान में भील जनजाति द्वारा मैदानी भागों में की जाने वाली कृषि कहलाती है। तो यहाँ पर मैदानी भागों में की जाती है तो दे से मैदानी, मैदान से दे से दजिया, ऑप्शन दो। निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान में लिंगानुपात के बारे में जनगणना 2011 के अनुसार सही नहीं है? ग्रामीण लिंगानुपात 933, नगरीय लिंगानुपात 914, बाल लिंगानुपात यानी जीरो से छः आयु वर्ष का है नौ नौ आठ, बाल लिंगानुपात बांसवाड़ा में सर्वाधिक था। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो नौ आठ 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 है, बाल लिंगानुपात ट्रिपल एट, ट्रिपल एट। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन तीन। राजस्थान के कौन से जिले में बृहद उद्योग की सर्वाधिक संख्या पाई जाती है? अलवर, भीलवाड़ा, जयपुर, उदयपुर। करेक्ट आंसर हो जाएगा अलवर, अलवर। निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। नीचे दिए गए कूटों में से सही उत्तर का चयन करना है। तो यहाँ देख सकते हैं कि घना पक्षी विहार अलवर में आता है, यानी तीन कर दो इसका, तीन। गागरोन किला हाड़ौती क्षेत्र में आता है, चार कर दो। ब्रह्मा मंदिर आता है जयपुर सर्किट में, इसको दो कर दो। गणेश्वर सभ्यता यानी कि ये शेखावाटी क्षेत्र में आती है, सीकर में, यानी इसको एक कर दो। तीन चार दो एक, देखो कौन से में आ रहा, तीन चार दो एक, तीन चार दो एक, तीन में आ रहा है, तीन में आ रहा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस सभ्यता को धूलकोट भी कहा जाता है? कालीबंगा, आहड़, बालाथल, बैराठ। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आहड़, आहड़ हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता कांतली नदी के उद्गम स्थल पर है? रंगमहल, बैराठ, गणेश्वर, कालीबंगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा गणेश्वर। रणथंभौर के चौहान राजवंश का संस्थापक कौन था? जैत्र सिंह, हमीर, वीर नारायण, गोविंद राज। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा गोविंद राजा, ये गोविंद राजा। हल्दीघाटी का प्रसिद्ध युद्ध का मैदान किस जिले में स्थित है? उदयपुर, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, भीलवाड़ा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा राजसमंद। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मेवाड़ के महाराणा कौन थे? महाराणा सज्जन सिंह, महाराणा स्वरूप सिंह, महाराणा फतेह सिंह, महाराणा भीम सिंह। करेक्ट आंसर हो जाएगा महाराणा सज्जन सिंह, महाराणा सज्जन सिंह। Motilal tejawat ka janm कहाँ हुआ था? कोलियारी, मातृकुंडिया, झाड़ो, सलुम्बर। करेक्ट आंसर हो जाएगा कोलियारी में हुआ था मोतीलाल तेजावत। मोतीलाल तेजावत एक ही आंदोलन के थे। अगला क्वेश्चन है कि उदयपुर में स्थापित देश हितकारिणी सभा का मुख्य उद्देश्य क्या था? सती प्रथा का उन्मूलन, विवाह संबंधी कठिनाइयों का समाधान, छुआछूत की समस्या का निराकरण, स्त्री शिक्षा का प्रोत्साहन। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा विवाह संबंधी समस्या का समाधान किया था। आगे चलो। ओम नमो स्वाहा। तनसुखलाल मित्तल किस प्रजामंडल संगठन के नेता थे? मेवाड़ राज्य प्रजामंडल, कोटा राज्य प्रजामंडल, बीकानेर राज्य प्रजामंडल, अलवर राज्य प्रजामंडल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कोटा राज्य प्रजामंडल। ऑप्शन दो करेक्ट आंसरम आगच्छामि। अब चलते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न की ओर। बरड़ का किसान आंदोलन किस भूतपूर्व देशी रियासत से संबंधित है? बीकानेर, जयपुर, बूंदी, कोटा। तो बरड़ आ जाएगा अपना, तो बरड़ का हो जाएगा बूंदी किसान आंदोलन। नेक्स्ट की ओर चलते हैं। वर्तमान राजस्थान के गठन की सारी प्रक्रिया संपूर्ण हुई उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ छप्पन। करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छप्पन।
लोक देवता मल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ है? खड़नाल, रूणेचा, ददरेवा, तिलवाड़ा। तिलवाड़ा मतलब बाड़मेर। ऑप्शन चार करेक्ट हो जाएगा, मल्लीनाथ। सूर्य और विष्णु के सम्मिलित भाव की प्रतिमा किस मंदिर में प्राप्त होती है? सूर्य मंदिर झालरापाटन, रामेश्वर मंदिर किराड़ू, जगदीश मंदिर उदयपुर, श्रीनाथ मंदिर नाथद्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सूर्य मंदिर झालरापाटन। ऑप्शन एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। बूंदी के तारागढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? रामदेव, राम सिंह, बैरीसाल बर सिंह। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राव बर सिंह। राव बरसिंह हाड़ा ने करवाया था, तो ऑप्शन चार करेक्ट आंसर होगा। अब ये लास्ट और अंतिम प्रश्न है, महिला चित्रकारों कमला और इलायची के नाम किस चित्र शैली से संबंधित है? जोधपुर, किशनगढ़, अलवर, नाथ द्वारा। तो यहीं पर हो जाता है अपना नाथ द्वारा। तो दोस्तों ये हमारे पूरे क्वेश्चन हुए। सो आपको वीडियो कैसा लगा? आपको वीडियो पसंद आया होगा कमेंट करके कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों में शेयर करना और कमेंट करके अपने कमेंट ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसा लगा। जैसा भी हो आपको लगा अपनी राय ज़रूर देना। धन्यवाद। फिर मिलेंगे ऐसे वीडियो के साथ में। ओम नमो स्वाहा। चलिए धन्यवाद। इतना वक्त आप जुड़े रहे हमारे साथ, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।